हलो दोस्तों जैसा कि आप देख पा रहे होंगे स्क्रीन पर कि 9 वी और 11 वी के बच्चों के लिए बहुत ही गुड न्यूज निकल कर सामने आई है 9 वी और 11 वी के बच्चे काफी दिन से अपने रिजल्ट का बेट कर रहे थे या फिर ये सोच रहे थे कि किस तरह से हमें पास या पेल किया जाएगा तो एक बहुत ही बड़ी न्यूज निकल कर सामने आई है कि 9 वी और 11 के जितने भी बच्चे हैं इन में से कोई भी फेल नहीं होगा अब आप सोच रहे होंगे अगर कोई फेल नहीं होगा तो क्या सारे पास हो जाएंगे जी नहीं ये भी नहीं है अब आप सोच रहे होंगे कि कोई पास सारे पास भी नहीं हो रहे और कोई fail भी नहीं हो रहा तो इसका क्या मतलब हुआ तो इसका मतलब दोस्तों ये है कि कुछ बच्चे पास होंगे और fail कोई नहीं होगा यानि कि कुछ बच्चों की अगर आएगी तो सिर्फ compartment आएगी लेकिन वो fail नहीं होंगे तो मैं आपको बता दूँ कि चंडिगर एड्मिनिस्टेशन ने क्या किया है कि 20 अपरेल को result जारी करेगा और उस result में क्या होगा सिर्फ fail या compartment show होगा उसमें subject के marks दिखाई नहीं देंगी तो उसमें students जाकर अपना जो है details भरकर अपना result चेक कर सकते हैं कि वो pass है या उनकी compartment है इसके इलावा सबसे अच्छी खबर ये है दोस्तों कि students को 30 marks grace के मिलेंगी total 30 marks जैसे example मान लीजिए आपको pass होने के लिए चाहिए 33 नमबर वैसे तो अब सारे exams जो होते हैं वो 80 नमबर के होते हैं 80 या 70 के तो 80 वाले में लगबग 27 के आसपास चाहिए होते हैं और 70 वाले में 23 के आसपास मान लीजिए आपके हर एक subject में 70 वाले subject हैं सारे के सारे तो उनस सभी 70 वाले सब्जेक्ट में पास होने के लिए कितने चाहिए हर एक exam में 23 नमबर 23 नमबर कहां से आया ये 33 परसेंट बनता है इसलिए ये 23 नमबर है तो आपके 5 सब्जेक्ट थे 5 सब्जेक्ट मान लीजिए 70-70 नमबर के हैं और आपके नंबर आए हैं 23 से उपर सभी subject में, तो तो आप pass हैं, लेकिन आपके मान लीजिए, हर एक subject में कितने नंबर आए हैं, 18, 18 नंबर आए हैं, तो total आपको 30 marks grace के मिलेंगी, 30 को इन 5 subject में divide कर सकते हैं, यानि कि पहले subject को 5 नंबर दे दिये, तो 18 प्लस 5, 23 हो गया, पहले पास हो गया, दूसरे में भी आपके 18 थे, उसमें भी 5 दे दिये, 23 हो गये आपके, उसमें भी आप pass हो गये, तो कितने 5 मिलेंगे ऐसे, total कुल मिला के 30 नंबर आपको free के मिलेंगी वो चाहे तो 30 के 30, एक ही subject में मिल जाएंगे, अगर जरूरत होगी तो, अगर मालीजी आप 4 subject में pass हैं, पांचमें में आपको कितने नंबर मिले हैं, 0 नंबर मिले हैं, और आपको pass होने के लिए कितने चाहिए थे, 23, 70 के साब से बता रहा हूँ मैं, 70 का 33%, 23 के आसपास बनत होता है, तो अगर आप 4 में pass हैं, एक में pass नहीं हो पारें, तो आपको 30 नंबर मिल जाएंगे, फ्री के और उसमें भी आप pass हो जाएंगे, तो 30 नंबर आपको grace के मिलेंगे, अब बात ये कर लेते हैं कि जिनकी compartment है, अब वो क्या करेंगे, तो जिनकी compartment है, उनका exam जो है, तो जिन बच्चों की compartment आई है, उनको 15 माई से 22 माई के बीच में उनका exam लिया जाएगा, अभी fix नहीं है कि किस बच्चे का कब exam होगा, वो school वाले आपको notify कर देंगे, कि 15 माई से 22 माई के बीच में, जो compartment वाले बच्चे हैं, उनको exam देने का मौका मिलेगा, जिस subject में उनक compartment है, तो government schools खुलेंगे, अगर खुलते हैं तो अभी हम कुछ कह नहीं सकते कब खुलेंगे, अगर खुलते हैं तो जैसे 3 माई के बाद lockdown खतम हो जाएगा, और अगर schools खुलते हैं तो compartment वाले बच्चे 15 माई से लेके 22 माई तक अपने exam दे सकते हैं, तो ऐसा पहली बार हुआ है चंडिगड में की एक भी बच्चा 9 और 11 का fail नहीं हुआ, तो 30 माक्स grace मिलने की वज़े से मुझे आशा है कि काफी बच्चे जो है exams को clear कर लेंगे और बहुत ही rare बच्चे होंगे जो compartment लाएंगे और compartment लाते भी हैं तो दोस्तों डरने की जुरत नहीं है, आप उस compartment को clear कर सकते हैं, तो ये थी आपके लिए good news, ऐसे ही अच्छी news के लिए हमारे चैनल के साथ जुड़े रही है और चैनल पर नए है तो subscribe जरूर कीजिए, thank you दोस्तों, तब तक के लिए alvida और जैहिंद